नमस्कार आप देख रहें सिल्क टिबी और मैं हूँ आपके शाथ नीश गुपता आए करते खबरों की सुर्वात सबसे पहले एक रिज़ डालते हैं इसकी हेड्लाइन्स पर चेरखानी की घटना को लेकर दियारा इलाके में दो गुटों के बीच भीचन गोली बारी ग्रामीनों फैली दशत तिलका माजी भागलपूर विस्विद्याले के कुलपती प्रॉफेसर विभास चंद्रजानी दिया इस्तिफार राजववन के फैसले का है इंतिजार नए ट्राफिक एक्ट के बिरोध में युवा कॉंग्रिस ने निकाला प्रती रोध मार्च केंद्र सरकार के फैसले को बताया गलत गलगाँ पुलिस को मिली बरी शफलता मेडिसिन पहुचाने वाली भैंसे भारी मात्रा में विदेशी सराप्ष के साथ एक तसकर रपतार और सदर एजडियो आसिस नरायन ने जल जीबन हरियाली योजना को लेकर की समीक्षा वैड़ाबच और अब खबर विस्तार से भागलपुर में दियारा इलाके में दिन दहारे गोलीवारी की घटना से लोग काफी भैवित है नातनगर थाना छेतर के चवनिया दियारा और बिन टोली के ग्रामीनों ने छेर छार की घटना को लेकर दरजनू राउंड गोलियां फायर की और बम फोरे इस घटना में कई लोगों के घायल होने की बात सामने आई है जिसको इलाज के लिए पुलिस की मदद से अस्पताल में भरती कराये गया है गौँ में तनाओ और गोलीवारी की सूचना मिलते ही कई थानों की पुलिस दियारा पहुची और मामले की जाच में जुट गई विरोध में सुक्रवार की सुभा दोनों गाउं के ग्रामिन आमने शामने हो गए हुच बंदाल हो एले। थिठार की जाची कारें तिनों गाराम गारे कर के वखिल जाब के अज़ावर से आया यहां सुना की मार दिया हो इनोट के बंसयाक दूस अन्ने गिया ताम दिया थालिए जोली भांग दिया सांती निकेतन से आने के बाद कुलपती प्रोफेसर विभास चंडरजा को तिलका माजी भागलपुर विश्विद्याले रास नहीं आया माज एक मा के कारिकाल के बाद कुलपती ने अपना इस्तिफा राजभवन को 6 सितंबर को भेज दिया कुलपती प्रोफेसर भीसी जहा के इस्तिफा को लेकर बताया जा रहा है कि अस्वस्त होने के कारण उन्होंने अपना इस्तिफा राजभवन को शौप दिया है हम आपको बता देगी टियम व्यू के एक सेटवे कुलपती के रूप में प्रॉफेसर विभास चंदर जहा ने 29 जुलाई को पदभार गहन किया था इसके बाद कुलपती लगातार एक मातक विश्विध्याले आते रहे वही 31 अगस्त से 5 सितंबर तक कुलपती छुटी पर चले गए और 6 सितंबर को उन्होंने अपना इस्तिफा दे दिया अचानक कुलपती के इस्तिफे की खवर से बिश्विध्याले में हलचल तेज हो गई है और क्रमचारी से लेकर अधिकारी तक कई तरह के कयास लगा रहे है कुलपती के नहीं रहने से डिग्री लेने वाले छातर चात्राओं को काफी परिशानी हो रही है साथी जरूरी संची का भी लंबित हो गई है वही कुलपती प्रोफेसर विवास चंद्रजा ने शुक्रबार को बताया कि स्वास्त ठीक नहीं रहने की कारण उन्होंने इस्तिफे का फैसला लिया नए मोटर एक्ट के विरोध में शुक्रबार को भागलपुर में परतिरोध मार्च निकाला गया इस दौरान लोगों ने हातों में कॉंग्रेसी जंडा लेकर सरकार के खिलाब जम कर नारे बाजी की और परधान मंत्री नरेंद्र मोधी मुर्दावाद के नारे लगाए। कारे करता माजूद थे। सराब बंदी के बाद सराब तसकरी का धंदा थमने का नाम नहीं ले रहा है। सराब माफिया सराब तसकरी के लिए अब दवा सप्लाई करने बाली कारियों का इस्तमाल कर रहा है। सुकरवार की सुबद सनहौला पुलिष ने गुप्त सूचना के अधार पर कारवाही करते हुए एलकेम दवा कमपनी के भेन से भारी मातरा में बिदीसी सराब को बढ़ामत किया है। पुलिष ने भेन से एकानवे काटून सराब के साथ एक व्यक्ति को ग्रिफतार किया है। पकड़े गए सराब तसकर की पहचान समस्ती पूर के नौवा चकी निवासी तुन्टुन चौधरी के रूप में हुई है। कहलगाओं SDPO रेशू कृष्णा ने कहा कि मेडिसिन पहुचाने वाले भेन से हनुवारा होते हुए सराब की बरी खेफ लाई जानी की सूचना मिली थी। इसके बाद थानाध्यक्ष ने हनुवारा के समीब गारी को रोकर तलासी ली जिसमें 91 काटून से 2280 बोतल सराब बरामत किया गया। भागलपूर नातनगर प्रखंड कारियाले में सुक्रवार को सदर SDO आसिस नारायन की अधिक्षिता में समिक्षा बैठक वी। बैठक में नातनगर, सबोर, जगदेशपूर, साकून, गोडा डी और सुल्तानगंज के सीओ, वीडियो और सीडिप्यो मौजूद थे। इस दोरान SDO ने जल जिबन हरियाली योजना के तहत तलाब को अतिक्रमन मुक्त कराने, दाखिल खारी जमाबंदी, गली नाली योजना, इंद्रा आवास, सहित नातनगर और गौरा चौकी तलाब को अतिक्रमन मुक्त करा कर जिर्णो धार का निर्देश दिया। नातनगर कबिरपूर पूल के समीव जनसेवा एक्सप्रेस टेर्ण से गिर कर एक छात्र की मौत मौके पर ही हो गई मिर्तक छात्र की भचान सुल्तानगन स्थाना छेत्र के मोती चौक निवासी भज्जन मंडल के 18 वर्षिय पुतर नितिस कुमार के रुप में हुई है घटना को लेकर बताया जा रहा है कि सुक्रबार की दौपार सुल्तान गंज की और जाने वाली जनसेवा एक्सप्रेस से छात्र गिर गया मिर्तक मुरार का कॉलेज में पार्ट वन का छात्र था वहीं घटना अस्तर पर लोगों की भिर जुट गई सुचना मिलते ही मौके पर पहुची रेल प्लीस ने सब को कबजे में लेकर पोश्ट माटम के लिए फेश दिया वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का मिलते हैं ब्रेक के बाद अब देखते रहे सिल्क टिवी आपके लिए लेकर आए हैं प्लोट्स आसान मासिक किस्तो पर स्टेट हाइवे के पास गोनुधाम और जगदीसपूर में 14,000 और 18,000 की आसान किस्तो पर ओक्सिमीन ग्रूप अप कमपनी सिकंदरपूर नियर पानी टेंकी भागलपूर मुवाइल नंबर 7079-446584-8430-075573 तिलकामाजी भागलपूर विश्विद्याले से संबद्वता प्राप्त भागलपूर जीले का प्रतिस्थित तालर महाविद्याले तालर में 17,000 बिस के लिए कॉंप्यूटर सर्टिफिकेट कोर्स में नामांकन जा रही है आज के इस अत्याधुनिक युग में कॉंप्यूटर की जानकारी विसेसकर छात्रों में रोजगार परक साबित हो रही है इस कोर्स में बेसिक कॉंप्यूटर कंसेप्ट, MS Office, Word Processing, MS Excel, MS PowerPoint शामिल है नित नई सफलता प्राप्त कर रहे महाविद्याले के प्रचारे डॉक्टर प्रदीब कुमार सिंग द्वारा चात्रों के बेहतर भविस्य के लिए महाविद्याले में अत्यादोनी Computer Lab, सुसजित पुस्तकाला एवं एक्सपर्ट सिक्षकों की संपुर्ण व्यवस्था की गई है जो चात्रों को संबंदित कोर्स में गुनवक्ता पूर्ण सिक्षात दे सके एक चुक चात्र चात्रा है 25 जुलाई से महाविद्याले से नामांकन फॉर्म प्राप्त कर सकते हैं या मोवाईल लंबर 9431-689547 या 7979051039 पर संपर्क कर सकते हैं ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का श्वागत आप देखरें सिल्क टीवी आए बरते अगली खबर की ओर भागलपूर बियसनल महाप्रवंदक कार्याले में सुक्रबार को प्रेस कॉन्फरेंस का आयोजन किया गया मीडिया को शंबोधीत करते हुए उप मंडल अभियंता संजे कुमार कनोजिया ने बताया कि भागलपूर, बाका, नौगच्छिया, कहलगाउं और अमरपूर में 15 सितंबर से आधार सेवा केंदर का शुबारम होगा जहां उपभोकता अपना निश्चुलक आधार कार्ड बनवा सकते हैं उन्होंने कहा कि आधार कार्ड में संसोधन के लिए कुछ रासी तै की गई है इसके साथ ही उन्होंने कहा कि बियसनल की ओर से भारत फाइबर को लांच किया गया जिसका लाब जिले के उपभोकता प्राप्त कर सकते हैं इसके अलाबा उन्होंने 14 सितंबर को आयोजित लोक आधालत में बाकाया भुकतान पर 50% छुट देने की बात कही बियसनल भागरपूर कुछ नहे योजनाओं के साथ भागरपूर के जन्ता को बताना चाह रहा है और इसी क्रम में बियसनल अधार सेवा केंद्र जो की भागरपूर, नौगच्छिया, कहल गाउं, अमरपूर और बांका में चालू बने जा रही है और इसमें हम नए अधार कार्ड और जो भी अधार कार्ड में संशोधन करना है, उसका रिक्वेस्ट ग्रहाक सेवा केंद्र पे ये पाँच जगे चालू हो रहा है महात्मा गांधी की 150-वी जैनती पकवारे को लेकर गांधी सांती परतिस्थान केंद्र की ओर से आयोजित विविन परतियोगिताओं के चौथे दिन सुक्रबार को संगित परतियोगिता का आयोजिन किया गया जिसमें विविन स्कूलों के छात्र छात्राओं ने बापू के भजन और देश भक्ती गीतों की प्रस्तूती दी सचीब संजय कुमार ने कहा कि इस तरह के परतियोगिता से एक और जहां बच्चों का बौधिक विकास होगा वहीं दूसरी और राष्टपिता महतमा गांधी के विचारों से अफगत होगे उन्होंने कहा कि महतमा गांधी के विचारों पर चल कर ही भारत एक ससक्त राष्ट बन सकता है इस मौके पर एनूल होदा प्रकास चंदरगुपता सहीत करी लोग मौचूद थे भाजपा जिला अध्यक्ष रोहित पांडे ने सुक्रबार को प्रेस कॉन्फरेंस आयोजित कर कहा कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी के जन दिन को भाजपा सेवा सप्ता के रूप में मनाई की जिसके लिए सारी तैयारी पूरी कर ली गई है साथ दिनों तक भाजपा की ओर से अलग-अलग कारिक्रम आयोजित किये जाएंगे जिला अध्यक्ष ने कहा कि सेवा सप्ता का प्रमूख संजीब सिंग को बनाया गया है वही जिला अध्यक्ष ने कहा कि कारिकर्ताओं के बल पर सदस्ता अभ्यान में बिहार में प्रथम अस्थान भाजपूर को मिला है जिससे कारिकर्ता काफी उत्साहित है जिला के प्रमूख बनाए गया है और इसमें जो होने वाले प्रमूट तारिकर्म है उत्तों पंगलत तारिक को रख्तिदाग सिवीर का आईजन किया गया है सब्सक्राइज को जो अश्रतावों में मरीजों के भीच ऐसे खर्ल और इस बिस्कीट ऐसे सामधियों के पैकेट बना गया है और मरीजों के भीच में इसके घ्रम का पाइब रखा गया है पिए 17 कारीख को यहां के लोग तय किये हैं कि यहां को ऐसे धिज्यान बच्चे हैं जो ब्लाइंड इस्कूल है उसके जो धिज्यान बच्चे हैं और जो रहालंबी अनाथाले हैं भागलपुर के घोगा प्रसस्त्र डी मार्ग पर लहोरी पूल के समी बाइक से गुजर रहे युबक पानी की तेज बहाब में बहकर गहरे पानी में डूप गया युबक की पहचान स्वरूप चक निवासी महिंदर केस्री के पुत्र 18 वर्ष ये गौतम केस्री के रूप में हुई है मिरतक युबक सबोर कॉलेज में बारवी कक्षा का छात्र था घटना को लेकर बताया जा रहा है कि गुरुबार को गौतम अपने दोस्त के साथ अनंत पूजा का समान लेकर बाइक से अपने गाउं स्वरूप शक जा रहा था इसी दौरान लहोरी पूल के समी बाइक चालक मित्र का संतूलन बिगर गया और बाइक के पीछे बैठा गौतम पानी में गिर गया जिसके बाद पानी के तेज बहाब में वबह गया घटना के बाद मित्र के दोस्त ने सोर मचाना सुरू कर दिया जिससे कुछी देर में आसपास के ग्रामिनों की भीर मौके पर जुट गई और गोता खोरो की मदद से देर साम उसके सब को पानी से बाहर निकाल लगया वही घटना के सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची पुलीस ने सब को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया तिलका मांची भागलपूर विश्विद्याले के पीजी रसायंस सास्त्र विभाग में सनी बार को एक दिवस्य राष्टे सेमिनार का आयोजन किया जाएगा सेमिनार को लेकर सुकरबार को दिन भर विभाग में तयारी जोरो पर थी वही राश्टिय सेमिनार को लेकर असायन सास्त्र विभाग में प्रेस कॉन्फरेंस आयोजित कर कई जानकारी दी गई प्रेस वार्ता के दौरान विभाग अध्यक्ष प्रोफेसर महिस्वर परसाद सा, सयोज़क डॉक्टर असोक कुमार जा, आयोजन सचीब डॉक्टर रविंद्र कुमार, बी एच यू के प्रोफेसर राज कुमार ने क्या कुछ कहा आईए हम आपको दिखाते हैं यहां आवार्तासारणि का अंतर राष्य्टिय वर्श यूनश्को द्वारा में रधार्इत हैं और इस अवसर पर पूरी दुनिया में राष्य सेमिनार का आयोजन हो रहा है तो यहां भी हमारे हैं सेमिनार का यह यूजन हो रहा है उसका भिशह 很च ज disaster यह इसका विशय है और इंडियन केमिकल सोसाइटी भागलपूर साखा के द्वारा यहां प्राइमजी पर चर्चा होगी, यह जी 2019 है, वो इंटरनेशनल इयर आप प्रियोडी के दूट में मनाया जाएगा, सबसे पहले जो प्रियोडी सिस्टम के बारे में जो दिया, में दि सिक्ट निया ऑठाटाइशनल उन्हें के उन्होंने यह पर जाह है, लेकिन उसके बाद से जो बहुत जादा इसके परिसर्ट शुरू हो गया, क्योंकि यह जो प्रियोडी सिस्टम में दिया उसका बेस्ट था, और उसके बाद भरवु रिसर्ट बहुत जादा, इसमिक बह रहे हैं वो जो है मुसले का दिन है जिसमें मुसले में अटोमिक नमर के दार पर सारे एलिवेट को सजाया है जो हमारे यहां इंटरनेशनल एर और प्रियेडिव टेबूल का जो से ना रहने जा रहा है उसकी तैयारी करेब करीब परून हो चुकी है और डिफ्रेंट पार्ट इसी विश्विद्धाले से पोस्ट गेजवेट करके भी अवी अवी असुशेट प्रोफेशर हूं और यह इंटरनेशनल एर ओफ प्रेडिक्टेबल बनाया जादा है जैसा सर ने बताया अभी और मुस्ट ओप्पाउंड क्या है सारे कंपाउंड साथ के एलिमेंट से बन कर्मियों ने धरना परदर्शन किया इस दोरान कर्मियों ने राज सरकार के खिलाप जम कर नारे बाजे की ग्राम रक्षा दर के जिला अध्यक्ष पबन कुमार भारती ने कहा कि हम लोग जिला पुलिस कर्मियों की तरह कारे कर रहे लेकिन अब तक ना तो सरकार की ओर से मा बागलपूर के आनंद रामधन देमिला करके काउम कर रहे हैं। बागलपूर के आनंद रामधन देमिला करके काउम कर रहे हैं। बागलपूर के नातनगर स्थित स्री चमपापूर दिगंबर जैन सिध छेतर में दस लक्षन महापर्व भक्ति में महाल में संपन हो गया। महापर्व के अंतिम दिन देश के विविन राजियों से आये सरधालों ने भगवान वाशुप पूजे निर्वान महतसपुरी आस्था के साथ मनाया। इस दोरान सरधालों ने भगवान वाशुप पूजे का महामस्ती का विशेक कर विश्व सांते की काम ना की। महराष्ट से आये प्रवचन करता पंडित आलोक सास्त्री ने कहा की दस लक्षन महापर्व आत्मिक उत्थान का पर्व है। वहीं रास्थान से आये पंडित नमन सास्त्री ने कहा की उदारता बड़ी सोच का प्रतिफल है। इस मौके पर गोपाल जैन पदम पाटनी जै कुमार काला सहीत काफी संख्या में सरधालों मौजूद थे। चलते चलते फिर सेक नज़र डालते आज की हेडलाइस पर। नए ट्राफिक एक्ट के विरोध में युवा कॉंग्रिस ने निकाला प्रति रोध मार्च केंद्र सरकार के फैसले को बताया गलत। गलगाँ पुलिस को मिली बरी सफलता मेडिसिन पहुचाने वाली भैंसे भारी मात्रा में विदेशी सराप के साथ एक तसकर रपतार। और सदर S.D.O. आसिस नरायन ने जल जीवन हरियाली योजना को लेकर की समीच्छा वैठावाची। फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही नमशकार।